नितिश कुमार जी मुद्दो को डाइवर्ट करने में माहिय है और जिस तरह की राजनीती वो करते रहे हैं ये उनमें महारत हासिल है समाज में दिख भ्रम की स्थिति पैदा करने के लिए नितिश कुमार ऐसी राजनीत कर रहा है लेकिन मैं आपको बता देने चाहते हूँ कि इस बार महिश्टेट चेकिन में वो पकड़े गए। भारतिय इंता पार्टी के परदेश अध्यक सवालों पर सवाल करते जा रहे हैं। देखे वियाईपी से अगर कंडियेट होते तो वियाईपी छोड़ करके नहीं आते। वि पिहार में एक सीट पर उपचुनाव है बोचह में और उससे ठीक पहले नितीश कुमार राजसभा की बात कर लेते हैं कि सब जगा तो गया मगर राजसभा नहीं गया और फिर बात उड़ जाती है उप राष्टपती की। तो क्या ऐसा क्या और क्यूं हो रहा है कि नितीश कुमार जी मुद्दो को डाइवर्ट करने में माहिर है और जिस तरह की राजनिती वो करते रहे हैं यह उनमें महारत हासिल है और आपको मैं बता देना चाहता हूं मुकेस सहनी का जिस तरह से भारतिय इंता पाटी ने राजनिती में हाल किया है उसके बाद से भारतिय इंता पाटिया और नितिश कुमार की किरकिरी हो रही थी आती पिछड़ा समाज के लोग उन से सवाल कर रहे थे उन सवालों से लोगों को भटकाने के लिए और कहीं न कहीं समाज में दिख्भरम की स्थिति पैदा करने के लिए नितिश कुमार ऐसी राजनीत कर रहे हैं इस तरह की राजनीती नितिश कुमार को करने में महारत है लेकिन मैं आपको बता देने चाहते हूँ कि इस बार मैश्टेट चेकिंग में वो पकड़े गए और भारतिय इंता पार्टी उनके साथ जिस तरह का वेभार कर रहे हैं चाहे लौ एन ओडर का मामला हो चाहे महिलाओं पर अत्य कुमार जी के कारच्षमता पर अनितिश कुमार उन सवालों का जवाब देने की जगा दूसरे मुद्द को आगेला करके लोगों को भटकाना चाहते हैं लेकिन अब बिहार की जनता भटकने वाली नहीं है तूक्कि बिहार की जनता ने इनको mandate नहीं दिया इन पर विश्वा में क्या होगा देखिए बोचह में हम लोग जीतेंगे चुक्शSistem moi मुशाफिर पासवान जी के सुपत्र अमर पासवानजी को आगे लाका देखिए विए पी से अगर होते npure छोड़कर करके नहीं आते वियाईपी और भारतिय इंता पार्टी दोनों ने अंतर दोन्त की राजनिती शुरू कर दी और उनको लगा कि इस तरह की सितियां जो पैदा की जा रही है कहीं न कहीं समाजिक नया की जो धारा है जिस पर लालू परसाज जी और मुसाफिर पास्वान जी एक साथ चला करते उसको कमजोर करने की कोशिस चल रही है तो उन कोशिसों को उन्होंने समय रहते समझ लिया और उसके बाद तेजस्वी परसाज जादब के नत्रित पर विश्वास करके वो राश्टिय जनतादल के साथ आए और राश्टिय जनतादल ने उनको टिकट देने का काम किया है औ आप देखेंगे कि उनके परती जो जनता की सहनुभूती है जो जनता की हमदर्दी है और जो लालू परसाज जी का विचार समाजी की नयाय का विचार है और जो तेजस्वी परसाज जादब के परती युवाओं का जोस और उनका साथ है उसके कारण बड़ी मार्जिन से वो परिवर्तन पर ले जाएगा आपको क्या लगता है क्या होगा वक्त बताएगा आप अपनी राये जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखे जुड़े रहे हमारे साथ तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद